कि दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब एभू कि आप सब ठीक होगें दोस्तों एक बार फिर से स्वागत करते हैं आप सभी दोस्तों का MK Electronics Technical Guru YouTube Channel से दोस्तों मेरे पास मैं एक आज बजाज का प्रेस आया हुआ है यह आप देख सकते हैं जिसमें की एलिमेंट खड़ाब था और एलिमेंट जो बदलने का प्रोसेस है तो मैं आपको आज इस वीडियो के माज़ें से दिखाने वाला हूँ तो जो नए मेकणिक हैं उनके लिए काफी हल्पुल वीडियो होने वाला है तो वीडियो को स्किप ना करें वीडियो पूरा देखें दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताओं कि इसमें जो पहले हमारा एलिमेंट लगा हुआ था हलांकि यह element हमारा continuity meter पे शो कर रहा है लेकिन सर्थ यह है कि प्रेस का जो cabinet है cabinet के साथ में हमारा यह continuity शो कर रहा था तो यानि कि यह element हमारा इसमें च्रेंट का कहना है कि कुछ इस तरह से फैरिंग मार दिया था कि इधर से भी इसका फैरिंग यहां से मार दिया था क्योंकि यह करेंट मार रहा था इसमें और और यहां भी हमें लगता है जो चिंगारी जैसा लगा हुआ है तो यहीं से सौटिंग हो रही थी आप ज़रा ध्यान से देखें यहां पर मैंने अभी सरेश पेपर से जो है सभी को अभी जगर के साफ किया है दोनों सतर और अब मैं इसमें फिट करने वाला हूं और देखता हूं कि यह देखिए इस जगह पर मैं अभी यह वाला लगाने वाला हूं और यह एलिमेंट जो हमारा है यह साड़े साथ साव आट का है ठीक है दोस्तों यह दोनों पीन इसका कनेक्टिंग पीन हो गया दो सतर दे रखा है दोस्तों आप ध्यान दीजे एक यह सतर और एक यह सतर तो इसमें आपको जो लगाना है यह ऐसे पलट के लगाना है और पलटने के बाद और यहां पर हम इस्क्रू के साथ इसको टैट करेंगे इसको आपको जितना हो सके दोस्तों टैट कर देना है ताकि आपका element का जो shifting है वो सही हो जाएगा और element सही तरह से shift रहेगा अंदर तो जल्दी फुकेगा नहीं इसको लूज ना रखें लीजिए हमने इसको सेट कर दिया और एक वार हम इसका continuity देख लेते हैं मीटर से कि फिर से हमारा सोट कर रहा है या नहीं कर रहा है तो यह तो हमारा कॉयल के दोनों सीरा जिस पर हम जो है मीटर सो कर रहा है तो इसका मतलब है जो एलिमेंट हमारा सौट है और यही चीज हो रहा था हमारे यह पहले वाले एलिमेंट इस करन से हमने इसको अभी चेंज किया है अब इसका हम देंड़ करेंगे कंपलिट वायरिंग करने के लिए आपको यहां थर्मोषटेट क्वरासा जो है जहां से स्रेजटी पेपर से क्योंकि अभी खुला हुआ है तो स्रेजटी पेपर से साफ करने में आसानी होगी यहां जो हमारा ये दो पुएंट है इसको हम अच्छी तरह से एक इसको और एक नीचे वाले को ये दोनों को हम अच्छी तरह से साफ करेंगे से इस पेपर से क्योंकि element फुकने का रेजन ये भी होता है कि लूजद कॉंटेक्ट्स अगर यहां से थर्मोश्टेश्ट में से लूजद कॉंटेक्ट होगा अंदर तिंगारी मारेगी तो भी आपका चैब है लेंगे इसमें फसाने के बाद हमें यह थर्मोस्टेट सेट करने का भी तरीका है दोस्तों इसको आप जो है बहुत लास्ट में जा करके इसको ऐसा रखना है कि हलका सा इसमें से प्रेंग छूट जाए और बाकी जो जगह है वहर जगह उसका टच होगा आप देख सकते हैं यहां पर गैपिंग हो रही है और जैसे ही यहां से थोड़ा सा मैं गुमाऊंगा तो यहां से यह टच कर जाएगा यह आप देख सकते हैं टच कर गया तो इस तरह से यह थर्मोस्टेट का सेटिंग होता है जब तक टच नहीं करेगा तब तक हमारा यह एलिमंट में शपलाई नहीं जाएगा वो इसके नहीं जाएगा कि एक हमारा कनेक्टिंग होगा जहां पर और एक कनेक्टिंग होगा यहां पर एक कनेक्टिंग यहां और एक कनेक्टिंग यहां अब यह हमारा दो पॉयंट हो गया अब यहां पर कौईल को हम चेक करेंगे कौईल हमारा ठीक है और यह हम थर्मोस्टेट के साथ में हमारा कोईल का टेस्टिंग करेंगे तो यह हमारा ठीक है ठीक है दोस्तों अब हम एक बार यहां बोडी को टेज करके यह चेक कर लेंगे कि हमारा यह फिर से कहीं सौर्टिंग तो नहीं है अब यह हमारा जब ओके हो गया तो अब क्या करना है यह द एक होता है जो supply हमने प्रेस में दे दिया तो हमें पता चल जाए और एक होता है कि जो supply देने के बाद प्रेस ओन होगा यानि आपको चाहिए जो नहीं जब तक हमारा element और नहीं होगा तब तक हमें यह जलना नहीं चाहिए तो आप एक पॉइंट यहां और एक पॉइंट यहां जोड़ दें तो इससे क्या होगा जब element में supply जाएगा तब आपका जो है यह LED गलोग करेगा तो इसमें जो सही तरीका है वो आपको प्रेस में लैट देने के तुरत बाद आपको पता चल जाना चाहिए जो प्रेस में लैट आ गया है और अब हम आगे का प्रोसेस करें तो अगर आपका हेटिंग हो रही तो ठीक है नहीं तो आप यहां से रेगलेटिंग करके हिटिंग कर वा सकते हैं है अगा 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 अगेवाँ आगाए है अगा प्राप्राच सह मुटकर प्रापन यह हो गया हमारा फाइनल अब इसमें हमें दोनों वाइर को जोएंट करना है अब दोनों वाइर जो जोएंट करेंगे उससे पहले क्या करेंगे हम एक बार वाइर की भी टेस्टिंग करेंगे क्योंकि जब हमारा एलेमेंट चेंज हो गया है तो फाइनल के लिए हमें एक बार वाइर का टेस्टिंग करना जरूरी है तो यह वाइर हमारा यहां से डैमेज लग रहा है एक वाइर तो डैमेज है अब दूसरा वाइर देखते हैं देखिए यह निगेटिव वाइर भी हमारा ठीक है और पोजटिव वाइर जो है हमारा डैमेज है अब यह वाइर हमारा कहां से फैरिंग किया होगा तो आप देख सकते हैं यहां पे हमारा एक होल हो रखा है जो कि आपको साफ साफ दिख रहा है तो यह यहां से हमारा फारिंग कर रखा है अब हम इस सिच्वेशन में क्या करेंगे तो इस वाइड को देखेंगे कि और जगा भी हमारा डैमेज है या एक ही जगा डैमेज है तो मुझे लगता है जो एक ही जगा डैमेज है तो यहां से काट करें और फिर मैं जोइंट कर दे तो दोस्तों सबसे मेन और सबसे मुद्दा जो है हमारा यह वैरिंग के उपष अपर आता है तो यहां पे वैर जो खिचने की है अगर आप जवरदस्ति करते हैं तो बाहर से क्या होता है वैर हमारा खिच जाता है और joint हमारा तूर जाता है इस situation में आपको क्या करना होता है यहाँ पे आपने देखा है कि मैंने थोरा सा tape लपेट दिया है और इसके अंदर जो है इसी का टुकरा जो मैंने अभी निकाला है शील के उसको मैंने डाल दिया है ताकि अब जो बाहर से अगर जबरदस्ती खीचें यह नहीं और यह श्ट हो गया दूसरा के हमारा एक पॉइंट यह जो अर्थिंग के लिए होता है जो अगर हमारा कहीं से अर्थिंग लेगा तो जो हमें क्रेंट का ड्र वह नहीं रहेगा तो यहां पे हम इसको ऐसे टेप लगा देंगे layering. Ñ उसके बाद दूसरा point हमारा आता है negative और positive इसमें तो negative positive नहीं होता है लेकिन face neutral तो होता है तो face neutral का जो connection करेंगे उसके लिए आपको इक यहाँ पर मैं यह sleep लगा दिया है और ये मैं LED का एक पॉइंट यहां पर जोरूंगा इसलिए मुझे स्लीप की जर्रत थी इसको हम यहां पर ऐसे वैरिंग भी मजबूत रहेगा और LED बल्प हमारा तूटेगा नहीं यह हमने यहां जोर दिया है और दूसरा जो पॉइंट है उसके साथ में हमें इसको भी जोरना है ऐसे जोर देंगे थोरा सा पिलास से इसको फिक्स कर देंगे यहां भी थोरा सा टेप हमें जर्रत परेगा और इसका जो हमारा में कैप है हम इसको भी लगा देंगे जहां आप ध्यान दिजेगा तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारा इंडिकेटर जल गया है और प्रेस हमारा हिट कर रहा है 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 यह अजय कर दो चुक कर दो है बार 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 रबड़ को उया है यो